हेलो दस्तों वेलकम तो इस्टेटमिंट चानल आज हम आपको दिखाने जा रहे है स्पेशियस टू भीएश के फ्लैट ना थोड़े इस लोकेशन का यहां पे आपको फ्लैट जो है धबल बालकनी मिल जाते हैं कार्पेट की बात करें तो 800 प्लस 12 फिट कार्पेट है यहां प अविब के साइस की बात करें तो यह है साड़े 14 फिट वाई लगबख साड़ी 10 फिट जीसा आप यहां पे देख सकते हो एल शेप में आपे आरिजमेंट की गई है साथ के साथ आप यहां पर सीशेप में अरिगमेंट भी कर सकते हो सामने आपके यहां आपके आजाईगे आपी स्पेशियस रिवी रूम है जिसको एटेस्ट आपको मिल जाती है यहां पें बालकनी प्रॉपर कवर्ड रहेंगे बालकनी बालकन की साइज से बात की जाए तो यह पाच फिट लगबग पॉने क्यारा फिट फिटिंग वाइस भी आप यहां पे देखोगे तो आपे सारी प्रीमियम फिटिंग दी गई है फ्लोरिंग की बात करें यह लगबग धाई फिट पाच फिट की फ्लोरिंग दी गई है चलिए बढ़ते आगे यह आपका डाइनिंग स्पेस तो यहां पे आप देख पा रहे हो आपका लिविंग रूम जो है एक साइड में आते है और एक शेप में आप यहां पे आपका अपका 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 बड़ा स्पेस है इसलिए आपके आपके शीट डाइनिंग की एलिमेंट कर सकते हैं तू भी एश्टिक फ्लैट में अपका साइज है लगबग पॉने 11 डाइनिंग के पास है यह आपका कीचन जा पर आपको में आता है पैलल प्लैटफॉर्म्स आप देवो के तो प्लैटफॉर्म भी कापी बड़ा है तो सिंस दिये गए है सो दैट आपको यूटेंसिल वाश के एक सेपरेट यापी सिंग मिल रहा है और फूट और विंटिल तो सिंग मिल रहा है तीम टैट्स दिये गए है यह पे उने खासियत बात है कीचन की विटो जो है यह यह आउटर साइड में है इसका ओपनिंग आउटर साइड में हो रहा है तो लाइट और वेंटिलेशन सिदह आपके कीचन में आ जाता है जैसा आप देख सकते हो ट्राइब आलिकनी जो है यह इंग्रोज दी गई है यह आप आप वाशी मशिन के अरेजमेंट कर सकते हो इसका इंडर और आउटेट का यह पर प्रॉपर प्रोविजन दिया गया है यह आपके जो है आपका स्विस प्लैट्पॉम जैसे आगे आप यह देख सकते हो डबल प्रिलाउंचिंग फेज में है तेरी आपको इस प्रोजेट को विजिट करना है और अच्छा रेट चाहिए तो जन से देख विजिट करना होगा शरी बढ़ते आगे डाइन के पास आपको बिल जाता है बार के से यह कॉमोन वाश बैसे जो की है सारे प्रिवेम कॉलिटिस हिद्वेर के दिये गए है इसके सामने आपके चिलनस बेडरूम सब देख सकते हैं चिलनस बेडरूम की काफी स्पेश यह साइज है 11 फीट बाई 10 फीट यहां पर बेड की एलिग्मेंट कर सकते हो चिलनस बेडरूम के इसाप से यहां पर आ जाएगा आपका पूरा वाट इसके बाद आपको एक स्पेश यहां पर मिल जाएगा उनका स्टेडि टेबल करने के इसाप से विंडो भी देखो गया तो काफी बड़े विंडोस दिये गए है चिलन बेडरूम के सामने ही आजाता है आपका कॉर्वन वाश्रूम जो कि है पाश पीट बाई लगवर साइब पाश पीट आपकी इसको भी चेक कर सकते हैं स्पेस एरेजमेंट भी देखोगे तो काफी अच्छा किया गया है यहां से आपका स्टार्ट हो जाता है इमेनिटली मास्टर बेडरूम और इसमें वह एक खासियत बात है आपका वाट्रोव स्पेस जो है वह यहां पे इजी आप एरेजमेंट कर सकते हो तो बड़ा सा यह आपके वाट्रोव एरेंज हो जाएगा वाट्रोव का डेडिकेटली स्पेस जो है यह सेपरेट दिया गया है लगबग पौने 10 फीट बाच सब्वाद दो फीट का इसके इलावा बच जाता है सिर्फ आपका बेड और इस बेड के लिए आपको लगबग साइज मिल रही है जो कि आगे प्रॉप पर दोवर है वह भी आप यास से देख सकते हो बालकनी की साइज है चार फीड बाई साथ फीड इससे आप आगे आते हो तो यह है इसका एटेज वाश्रूम अगे विग दो आओल प्रिमियम फिटिंग आप ढ़िंग भी देख सकते हो सेंटरव फिटिंग सारे प्रिमियम दिये गए है यह आपके देख जो आप हिंडविर के फिटिर दिये गए है साथ यह डाइवर्टर जो है तो यह जैगवर के दिये गए है इसका साइज है सबस साथ पीड वाइपॉन पाश पीड इलेक्रिक स्विचेज के आप ओर ओर आल देखोगे तो काफी दिये गए है तो दोस्तों यदि आपको इस प्रोजेट के बारे में और कुछ इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप हमें कॉन्टेक कर सकते हैं साथ इसाथ कमेंड बॉक्स में हमने वाट्सेप की लिंक दी गई है वहाँ से सिधा हमने साथ कनेट हो सकते हो और भी कुछ आपको किसी से रिडियों के साथ शेयर करें थैंक्स पो रोचिंग